श्रीकांत त्यागी पर क्या बोले पड़ोसी?
दस बाउंसर्स लेके आ जाओगे आप, बदतमीजी, आप गार्ड्स भी उनको मना करते थे, पार्किंग नहीं करिए तो वो गुंडागर्दी करते उतरते,
हम्म हम्म। सोसाइटी में श्रीकांत दिखाता था दबंगई।
गालियाँ कलोचा गार्ड्स को ही दे देते थे। एंड हम कोई मुंह नहीं लगता था, we don't want to stoop that low.
मैं गालीबाज नेता पर लोगों ने क्या कहा? नमस्कार, मैं हूं राशिद और स्वागत है आपका वनइंडिया हिंदी में। इस वक्त हम मौजूद हैं नोएडा की omaxe society में, जहां पर गालीबाज नेता श्रीकांत त्यागी का मुद्दा गरमाया हुआ है। आज उनके घर पे जो अवैध निर्माण बताया जा रहा था, यहाँ पे उस पर कार्रवाई हुई है। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर नोएडा अथॉरिटी ने एक्शन लेते हुए अवैध निर्माण को ध्वस्त किया है, हथौड़ा चलाया है, क्योंकि बुलडोज़र अंदर आ नहीं सकता था, इसलिए कार्रवाई की है। जो अवैध निर्माण था उसको यहाँ पे गिराया गया है। ये सारा मामला जब इस मामले ने तूल पकड़ा जब उन्होंने एक महिला से बदतमीज़ी की, क्योंकि ये जो पीछे आप ये पेड़ देख रहे हैं, यहाँ पे पेड़ों का जो इन्हों जब इन्होंने लगाए थे तो और छोटे-छोटे पौधे भी इन्होंने लगाए थे, उसको सोसाइटी वालों ने कंप्लेंट की थी, लेकिन जो त्यागी हैं वो इसका विरोध कर रहे थे। महिला ने जब कंप्लेंट की तो उसका वीडियो वायरल भी हुआ, किस तरह से यहाँ उन्होंने गाली दी, महिला के साथ बदतमीज़ी की, बदतमीज़ी करते हुए गाली देते हुए उन्होंने धक्का दिया और उसके बाद उनका ये वीडियो वायरल हो गया। इसके बाद फिर पुलिस ने एक्शन लिया। अभी श्रीकांत त्यागी जो हैं वो फरार बताए जा रहे हैं और यहाँ उनके घर पे एक्शन हुआ है। यहाँ के लोग जो हैं उनसे अभी हम बात करेंगे और देखेंगे कि यहाँ के लोगों का क्या कहना है इस बारे में। श्रीकांत त्यागी आखिर कैसा उनका रवैया था, कैसे वो बात करते थे सोसाइटी में, किस तरह से रहते थे, कैसे बोलचालते थे। आइए आप बात करते हैं यहाँ के लोगों से, यहाँ के पड़ोसी जो श्रीकांत त्यागी के पड़ोसी हैं, क्या कहते हैं उनके बारे में।
Name is Kavita.
अच्छा मैम, कैसे देखते हैं जो आज ये कार्रवाई हुई है, बुलडोज़र चला और अवैध निर्माण को गिराया गया?
बहुत अच्छा हुआ है, it's very nice, at least we can say that हमें फेथ हो गया अब गवर्नमेंट पे कि गवर्नमेंट पॉलिटिशियंस को भी नहीं छोड़ेंगे अगर वो इंक्लूडेड, अगर वो हैं इसमें।
hmm. जी
So it is very nice कि it is for every common man, ये चीज़ है, common man can raise their voice and go to the politicians और रूलिंग पार्टी जो भी हैं या जो भी हैं, we can fight for, ask for our rights.
Ma'am, लेकिन ये इस वजह से हुआ है जब एक महिला के साथ बदतमीज़ी होती है उसके बाद ही जब ये नज़र में आए तो एक्शन हुआ, लेकिन कहा जा रहा है कि पहले भी इस चीज़ की कंप्लेंट की गई थी, तब कोई एक्शन नहीं हुआ।
हाँ, देख, हाँ, तब नहीं हुआ था, तब वो सब डर भी गए थे कि बीजेपी का नाम था, सारे लोग डर गए थे, हम भी डर गए थे, हम कॉमन पीपल, हम सब डर जाते हैं।
क्यों डर गए थे मैम? अच्छा मैम, यहाँ पे ऐसा रुतबा था उनका?
अब था, था इनका था।
अच्छा।
देखो आप बाउंसर्स अगर दस बाउंसर्स लेके आ जाओगे, आप बदतमीजी, आप गार्ड्स भी उनको मना करते थे, पार्किंग नहीं करिए तो वो गुंडागर्दी करते उतरते, गालियाँ कलोचा गार्ड्स को ही दे देते थे, तो तुम कौन होते हो?
हम्म हम्म।
आप सोचिए जब उनके दो या तीन पार्किंग है, आप बारह गाड़ियाँ अंदर कैसे ला रहे हो? तो बाहर
मैम यहाँ डेली डेली उनके साथ बारह बारह गाड़ियाँ रहती थी।
आठ दस गाड़ियाँ तो आती थी, कभी छः कभी पाँच, I don't know the exact numbers, but गाड़ियाँ होती थी।
hmm.
एंड हम कोई मुंह नहीं लगता था, we don't want to stoop that low, so इनके साथ कोई मुंह ही नहीं लगता था, कोई बात नहीं करता था, कोई नहीं करता था।
मैं जी। तो मैम आते जाते हाय हेलो कुछ?
No, never, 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 never with us at least, not with me at least, and most of the society नहीं, बिकॉज सब अलग रहते थे, बिकॉज हमें पता था वो कैसे हैं, तो हम अलग रहते थे।
hmm. अच्छा मैम, कभी बात हुई हो कुछ आते जाते कभी?
नहीं, नथिंग, नथिंग, नथिंग। हमने उनकी वाइफ को प्यार से समझाने की कोशिश की थी उस दिन फ्राइडे को कि आप प्लांट्स क्यों लगा रहे हो, इट इज़ रॉन्ग, आप एनक्रोचमेंट करो।
बस रवैया पता है। जी। अच्छा, ये फ्राइडे को ही लगे हैं?
ये हाँ, छोटे वाले, बड़े वाले तो पहले लगे थे।
अच्छा। हम्म।
एंड बट uh, ये बात गलत थी कि उन्होंने फिर भी बोला कि हम आप लगा, आप उतारो मैं फिर लगाऊंगी। उसके बाद ये जब गुंडा लेडी की बात आई और वो बाहर नहीं आए तो ladies got angry and they said no more, we will not take any more, we will fight.
ma'am कैसा लगता है मैम, आप भी महिला हैं और अगर कोई महिला किसी आदमी से शिकायत करने जाती है और वो इस तरह से बिहेव करता है ऐसी जगह?
बुरी बात है, इसलिए तो सारी महिलाएं साथ में हुई हैं कि डोंट टेक महिला फॉर ग्रांटेड।
जी। लेकिन मैम और महिलाएं यहाँ पे आ नहीं रही बात करने के लिए।
अब काफ़ी लोग थी, अब वो घर में काम है, मैं भी एक्चुअली डॉक्टर के पास ही जा रही हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो हाँ जी please.
अच्छा अच्छा। ओके। अच्छा मैम, आप क्या चाहती हैं कि अभी वो नेता फरार हैं?
He should be caught immediately. और क्या, हाँ
अच्छा, और मैम कल जो यहाँ पे मामला हुआ है, कुछ लड़के यहाँ पे आए पकड़े गए।
वो भी गलत बात है, वो तो सिक्योरिटी ब्रीच है ही, तो प्रॉब्लम है।
सर, जो आज यहाँ पे कार्रवाई हुई है उसको कैसे देखते हैं आप?
नहीं नहीं, उचित है, बहुत उचित कार्रवाई है।
जी।
थोड़ा पहले हो जाती तो इतने बड़ा ये मुद्दा नहीं बनता। अभी जो हुआ है, कल जो हुआ, उसके बाद आज जो कार्रवाई हुई है वो सेटिस्फैक्ट्री है।
हम्म।
इससे हाँ, यहीं पर है।
अच्छा, आप यहीं पे रहते हैं? अच्छा, इनको जिनका ये मामला है श्रीकांत त्यागी, बताया जा रहा है कि नेता हैं और जिस पार्टी से संबंध रखते हैं उस पार्टी ने इन्हें दरकिनार कर दिया है, मना कर दिया है।
हम्म,
तो आपको पहले पता था कि ये नेता हैं यहाँ पे ऐसे टाइप से रहते हैं?
नहीं नहीं, वो तो नहीं नहीं, वो वो तो सभी को पता है, उनकी गाड़ियों के ऊपर भी लिखा रहता है कुछ, उत्तर प्रदेश सरकार, भाजपा या कुछ ऐसा लिखा रहता है, वो तो सबको दिख रहा है।
अच्छा। अच्छा अच्छा, लेकिन अब मना कर दिया है।
वो ठीक है, ठीक है, मना करना भी चाहिए।
ठीक ठीक।
क्यों एसोसिएशन दिखाएंगे किसी गुंडे से, हम क्यों दिखाएं?
अच्छा।
आज मान लो मेरा भी कोई दोस्त है तो मैं क्यों कहूँगा कि वो मेरा दोस्त है, मैं नहीं कहूँगा।
अच्छा, तो मतलब वो सोसाइटी में उनका रवैया ऐसे ही था कि गुंडई से रहते थे?
हाँ, ये बात सही है।
अच्छा, कब से रहते थे वो यहाँ पे?
शायद 2018-19 से होंगे।
अच्छा, पहले भी ऐसा मामला हुआ है सर?
2019 में एक बार हुआ था, आई थिंक मीडिया में आया भी था ये मुद्दा, क्योंकि पुलिस कंप्लेंट भी हुई थी, अथॉरिटी में भी कंप्लेंट हुई।
हम्म। अच्छा। श्रीकांत के खिलाफ?
हाँ, लेकिन कुछ एक्शन हुआ नहीं, तो शायद।
अच्छा। ओके, कुछ बता सकते हैं कि तब भी ऐसे ही गुंडई का मामला, गाली गलौज का मामला था?
हाँ, ऐसा ही था, ऐसा ही था, मोरलेस ऐसा ही था, जब वो अपने ये इंक्रोच कर रहे थे ना, इसको पेड़ वेड़ लगा के तब से।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, ये काफ़ी पेड़ लगा रखे हैं उन्होंने अपने आगे, क्या ये पहले से ही लगा रखे हैं?
नहीं नहीं, अब तो उखड़ गए एक्चुअली, कल परसों उखाड़ दिए गए वो।
अच्छा। जी जी जी। अच्छा, जब लगे थे तब भी विरोध किया था क्या?
हाँ, तो वो 2019 में लगे थे। हाँ।
अच्छा अच्छा। सर कैसे देखते हैं आप, व्यक्तिगत तौर पे जानते थे क्या श्रीकांत त्यागी को?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
बस खाली सुना है कि।
हमने तो सिर्फ सुना है और जो हमारे जो लोकल आसपास में रेजिडेंट से बातचीत होती है उससे ही है।
जी। हम्म हम्म।
हमारा कोई पर्सनल किसी से कोई वास्ता नहीं।
अच्छा, इस कार्रवाई से खुश हैं आप जो योगी सरकार पे कार्रवाई हुई है, योगी सरकार ने जो कार्रवाई करी है?
अच्छा ही है।
अच्छा ही।
हम्म, बिल्कुल।
अच्छा सर, कैसे देखते हैं कि यहाँ पर एक हंगामा हुआ, एक महिला इस चीज़ की कंप्लेंट करती है, लेकिन एक आदमी जो महिला से एक अदब होना चाहिए, तमीज़ होनी चाहिए, वो दरकिनार करके बदतमीज़ी पे उतर आते हैं।
नहीं नहीं वो तो गलत है, बिल्कुल गलत है और शायद इसी बात का खामियाजा अब उनको भुगतना पड़ रहा है।
अच्छी सोसाइटी है, सब पढ़े लिखे लोग हैं, गुड मैनर्स है, और इस तरह की हरकत करना और ऐसे सभ्य लोगों के बीच कितनी।
हम्म हम्म। नहीं देखो, हाँ। नहीं नहीं आप देखो ना, बाकी घरों में भी आप देखो तो आपको ऐसा कुछ नहीं दिखेगा।
जी जी।
तो ये तो सिर्फ अपने आप को यूनिक दिखाने के लिए और अलग दिखाने के लिए ही है।
अच्छा सर, उनका रवैया थोड़ा बहुत अगर मुझे बताना चाहें कि कैसा था, कैसे कभी?
तो नहीं, मैं तो मैंने कभी देखा नहीं, मैं कभी मिला नहीं, तो कहना मुश्किल है।
अच्छा। अच्छा, जब मामला यहाँ पे हुआ था तब आप यहाँ मौजूद थे सर?
हाँ, कल तो मैं था।
अच्छा।
हाँ, कल तो मैं था, मेरे सामने जो लोग आए थे रात को ग्यारह बारह बजे तक सब लोग यहीं थे।
जी। अच्छा।
साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास लोग यहाँ से निकले हैं, सारे सीनियर लोग।
हम्म।
तो तब तक तो हम लोग,
अच्छा, ये भी कहा जा रहा है कि कुछ लोग थे, कुछ लड़के यहाँ पे सोसाइटी में घुसे थे, पता पूछ रहे थे।
हाँ हाँ, उसी उसी वजह से हंगामा हुआ था कल का।
जी। अच्छा, क्या हंगामा था सर, थोड़ा बताएंगे ज़रा?
नहीं नहीं, वो लोग शायद कुछ गलत पता दे के अंदर आ गए थे, फिर गार्ड्स ने उनको रोका यहाँ आने के बाद, तो और उनके पास कुछ पहचान भी नहीं थी, वैलिड रीज़न भी नहीं था अंदर आने का, इसीलिए हंगामा हुआ इतना।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
और वो एक्चुअली आए तो थे ही थोड़ा गुंडागर्दी के पॉइंट ऑफ व्यू से।
अच्छा अच्छा।
हाँ
सर, क्या लगता है कि सोसाइटी का नाम देखो बदनाम हो रहा है, अच्छा नाम होना चाहिए कि काम अच्छा हो तो इसलिए नाम होना चाहिए, अच्छी खासी लोगों की सोसाइटी और इन वजहों से ये चर्चाओं में आ रही है, कैसा चाहते हैं?
ये तो कोई जानबूझ के तो नहीं करता है, ये तो हो गया, अब सुधारना पड़ेगा।
जी जी। अच्छा, आप क्या उम्मीद चाहते हैं अगर वो दोबारा आएंगे और दोबारा फिर ये अगर निर्माण करते हैं तो?
अब तो ये प्रशासन का काम है, देखिए अब कोई इंडिविजुअल इसको ना रोक सकता है, ना रोकना भी नहीं चाहिए मेरे हिसाब से।
जी। अच्छा सर, पह जी।
प्रशासन का काम है, अब तो सबकी नॉलेज में आ गया, अब कोई दबा हुआ तो है नहीं, अब तो जो भी एक्शन लेना है प्रशासन को लेना है।
जी जी। फरार बताए जा रहे हैं वो नेता।
भगवान जाने, मुझे मुझे नहीं पता।
अच्छा। अच्छा सर, आप, मैं आखिरी सवाल मेरा ये कि यहाँ जब लोग आसपास रहते हैं तो वो डेली जैसे आते थे, उनका रवैया ठीक वैसे ही था जैसे दबंगई गुंडे टाइप का ऐसा रहता है आमतौर पे? आपने अमूमन देखा होगा निकलते बढ़ते आते जाते सर।
कभी कभार देखा होगा, हम तो अपने फ्लैट्स में रहते हैं, हमारा तो किसी का बैक फेसिंग है, किसी का कहीं है, तो ऐसे कोई आप किसी को जो उनके अड़ोस पड़ोस के लोग हैं उनको ज़्यादा पता होगा, हम तो जो सुनने में आता है आपस में लोग बातचीत करते हैं वही बता सकते हैं।
जी। जी। जी जी। अच्छा, यहाँ पे अवैध निर्माण किया गया था, जैसे उनका घर देखा जा रहा है कि बहुत आगे बढ़ा हुआ है।
हाँ, वही वही अवैध निर्माण है एक्चुअली।
अच्छा, उसको लेके पहले से ही लोग शिकायत करते आए थे।
हाँ, कर चुके हैं एक्चुअली, यहाँ पे अलाउड नहीं है, आप बालकनी भी क्लोज नहीं कर सकते कायदे से, जो बाईलॉज हैं और जो नोएडा अथॉरिटी भी है उसके हिसाब से आप बालकनी भी क्लोज नहीं कर सकते हैं।
जी जी। हम्म हम्म। लेकिन इन्होंने तो पूरा छज्जा ही आगे बढ़ा रखा था।
इन्होंने तो पूरा, हाँ वो तो है, अब इस इसी बात का तो विवाद है।
अच्छा सर, ये जो आज omaxe society में श्रीकांत त्यागी के अवैध निर्माण पर कार्रवाई हुई है, नोएडा अथॉरिटी ने यहाँ पे बुलडोजर चला के उनके अवैध निर्माण को गिराया, इस कार्रवाई को कैसे देखते हैं?
वैसे तो मैं गुजरात से बिलोंग करता हूँ और अभी यहाँ आया हूँ।
जी।
सुबह मॉर्निंग वॉक में निकला था तो मैंने सब देखा कि यहाँ बुलडोज़र आ गया है।
जी।
दूसरा कि यहाँ से जो पब्लिक रहती है वो भी बहुत परेशान थी कि यहाँ कार्यवाही कुछ होती क्यों नहीं है। लेकिन ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है या जो भी यहाँ कुछ भी धाक धमकी हुई है, सब लोग बोलते थे कि कल रात को कुछ लोग आए थे, आठ दस लोग, और फिर पुलिस ने उसको लेके गई, लेकिन वो लोग बोल रहे हैं कि यहाँ एफआईआर करो उसके सामने और फिर कुछ ठोस उसका रिजल्ट दिखाओ।
किस चीज़ की कार्रवाई सर? हम्म। जी जी। हम्म।
अभी गुजरात गवर्नमेंट में खुद मैं हूँ और दूसरा कि यहाँ ये जो आदित्य योगी है उसका लॉ एंड ऑर्डर बहुत बढ़िया है।
हम्म।
हम लोग रात को एक एक दो दो बजे तक घूमते हैं और ओला उबेर में आते हैं, कहीं कोई लॉ एंड ऑर्डर का कहीं हमको कोई शिकायत।
हम्म। सर क्या नाम है आपका?
नरेश जोशी नाम है। मैं मैं गवर्नमेंट में सेक्रेटेरिएट में हूँ।
अच्छा, कौन से डिपार्टमेंट में सर आप? अच्छा सर, यहाँ आए हुए आपको कितने दिन हुए?
हाँ हाँ, मुझे हुए करीब पंद्रह दिन हुए हैं।
पंद्रह दिन। तो सर आप यहाँ पे क्या देखा सर आपने, कैसे कार्रवाई हुई, कुछ मामला सुना होगा?
हाँ। नहीं, कार्य हाँ, कार्यवाही तो बस सुबह मैं मॉर्निंग वॉक में निकला तो सब चैनल वाले आ गए थे और यहाँ पूरा गार्डन बहुत बढ़िया बनाया था, तो मैं घूम रहा था, उतने में बुलडोज़र आया, तो बुलडोज़र ने सिर्फ उसका जो भी आगे एक्सटेंड किया हुआ था वो गिर गिरा रहे थे, तो और यहाँ का जो रेसिडेंट है वो सब इकट्ठा हो गए थे और चैनल वाले भी आ गए थे और पुलिस पार्टी भी कंप्लीट पूरी तैयारी के साथ आई थी।
जी। हम्म। हम्म। जी। सर ये मामला हुआ है, एक गालीबाज नेता उन्हें टैग दिया गया है।
हाँ
एक यहाँ पे नेता हैं श्रीकांत त्यागी उनका नाम है, महिला से उनकी कहासुनी हो गई थी अवैध कब्जे को लेके, पेड़ लगाने को लेके।
हाँ।
आपने अगर नाम सुना हो, क्या आप जानते हैं कि उनके बारे में जो लोग बोल रहे थे, क्या उनके बारे में पड़ोसी बोलते हैं, यहाँ के लोग श्रीकांत त्यागी के बारे में क्या बोलते हैं?
मैं हाँ हाँ, बस यहाँ के बारे में वो बोल रहे थे कि ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन हुआ है उसका, दूसरा ये पेड़ बेड़ लगाए थे और सब लोग परेशान थे कि ये ऐसा कैसे कैसे चलेगा, ये है वो है, तो सब लोग नाराज़ तो थे ही, लेकिन जैसे पुलिस ने कार्यवाही की तो सब लोग देखते थे कि नहीं अभी कुछ रिजल्ट आया हुआ है।
हम्म। जी। हम्म। सर एक महिला इन्हें रोक रही थी, कंप्लेंट कर रही थी और उसको इन्होंने गाली दी, वीडियो वायरल हो रहा है, आपने देखा होगा शायद इसी सोसाइटी के, और उनको पुश भी किया।
हाँ हाँ।
कैसे देखते हैं कि एक आदमी एक महिला को बदतमीजी करता है सरेआम और उन्हें धक्का देता है?
हाँ, वो नहीं, वो से तो नहीं करना चाहिए, वो महिला हो या कोई भी हो, जेंट्स हो, वो क्या है कि आउट ऑफ our culture है और वो भी योगी के राज में तो हो ही नहीं सकता है, ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता है।
जी।
लेकिन जो हुआ है तो उसके लिए आगे कार्यवाही तो ये लोग कर ही रहे हैं, तो पब्लिक भी सराहना कर रही थी, लेकिन पब्लिक बोल रही थी कि हमको एंड रिजल्ट चाहिए।
जी। जी। एंड रिजल्ट क्या चाहिए सर?
बस कि इसमें जो भी है, जो कल्प्रिट है उसके सामने कुछ ना कुछ एक्शन लिया जाए।
जी। अच्छा सर, एक्शन तो ले लिया है, अभी बुलडोज़र चल गया, लेकिन जो नेता हैं वो फरार बताए जा रहे हैं।
ओहो, फरार बताया जाए तो उसको तो कोई बात नहीं, गवर्नमेंट उसको कैच कर लेंगी या वो खुद आ जाएगा, सरेंडर हो जाएगा।
जी। जी। जी ठीक।
क्योंकि योगी के बाबा के राज में कहीं कुछ ये बड़े बड़े तिस्मार खा चले गए हैं, तो ये तो कुछ उतना होगा नहीं कुछ इम्पैक्ट, लेकिन सब रेसिडेंट बोल रहे हैं कि इसको कहीं ना कहीं अपने को एक्शन ले।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म। मतलब पड़ोसी जो हैं वो इनसे परेशान थे।
हाँ, परेशानी में थे सब।
आपने जैसा सुना होगा, आज माहौल देखा होगा, पड़ोसी थोड़ा इनसे डरते थे, घबराते थे।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ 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 हाँ, डरते थे।
ये थे यहाँ पे कुछ लोग जो यहाँ के पड़ोसी हैं, omaxe society में यहाँ पे रहते हैं। आपने देखा कि किस तरह से श्रीकांत त्यागी के बारे में इन्होंने बताया कि कैसे वो दबंग तरीके से रहते थे, उनके साथ लंबी गाड़ियों की कतारें रहती थी, बॉडीगार्ड्स रहते थे, जिम में जाते थे, नीचे सामान लेने जाते थे तो कैसे जिम से उन्हें और लोगों को बाहर निकाल दिया जाता था, बॉडीगार्ड्स के साथ वो अकेले करते थे, कैसे यहाँ पे दबंगई अपने रसूख के साथ रहते थे। आइए यहाँ पे और लोग हैं, कुछ और लोगों से बातें करते हैं ज़रा। सर मैं दो मिनट सर, दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट सर, कैसे देखते हैं ये जो दो मिनट सर बस देखते हैं आप, यहाँ लोग हैं जो थोड़ा बात भी नहीं कर रहे हैं और कुछ लोगों से बात करते हुए ये भी बात सामने आई है कि वो एक दबंग टाइप के यहाँ के नेता थे और ऐसे ही उनका रवैया था जो बहुत ही कहा जा सकता है कि बदमाशी भरा था और लोग कुछ कहने से भी बच रहे हैं।
Sorry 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 sorry.
देखिए आप यहाँ पे किस तरह से यहाँ पे सोसाइटी है, लेकिन बहुत ही कम लोग नीचे हैं। सुबह का ये मंजर था जब बुलडोज़र कार्रवाई हो रही थी तो काफ़ी लोग थे, बहुत ही कम लोग बयान दे रहे हैं क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं वो बयान देने से बच रहे हैं। इससे ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि नेता का यहाँ पे क्या रवैया था, क्योंकि जो लोगों से बात किया उनसे सामने आया कि वो बहुत ही बदतमीज़ टाइप के नेता थे या बदतमीज़ टाइप के व्यक्ति थे, क्योंकि जब बात होती थी तो उनसे अच्छी वो तमीज़ से कभी बात नहीं करते थे। उनका रवैया ऐसा रहा है, बॉडीगार्ड्स साथ में, हाथ में पिस्टल, तो लोग पूछते थे कि आखिर ये सब क्या हो रहा है सोसाइटी में। कई बार कंप्लेंट की जिसका कोई नतीजा नहीं निकला, लेकिन जब से महिला के साथ वो वीडियो वायरल हुआ उन्होंने दुर्व्यवहार किया और उसके बाद से ही इन पर एक्शन लिया और आज बुलडोज़र की जो कार्रवाई हुई है उसके बाद यहाँ के लोग भी खुश हैं। और अब इंतज़ार इस बात का है कि वो गालीबाज नेता जो फरार चल रहे हैं श्रीकांत त्यागी, आखिर कब पुलिस की गिरफ्त में होंगे। कैमरामैन फुरकान के साथ राशिद, नोएडा, वनइंडिया हिंदी।